आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का chapter that is how do organism reproduce. इस पूरे लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे reproduction in male and female, male और फीमेल में किस तरीके से रिप्रोडक्शन होता है और कौन-कौन से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं। पहले हम ऐसे इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि पूरे चैप्टर में कौ-, किसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। उसमें हम बात करेंगे गैमेट्स के बारे में। The cell involve in sexual reproduction are called gametes. जो सेल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करती है उस सेल को क्या करते हैं, कहते हैं, उसे कहते हैं गैमेट्स। अब मेल गैमेट जो होता है एनिमल्स में वो क्या होता है, स्पर्म होता है, और फीमेल गैमेट को क्या बोलते हैं, ओवम बोल सकते हैं या तो हम एग बोल सकते हैं। मेल के अंदर जो गैमेट प्रेजेंट होता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं स्पर्म। और स्पर्म का फॉर्मेशन कौन करता है, टेस्टिस। कौन करता है, टेस्टिस करता है। और फीमेल के अंदर जो गैमेट प्रेजेंट होता है उसे क्या कहते हैं, ओवम बोल सकते हैं या हम उसे एग भी बोल सकते हैं। और इसका फॉर्मेशन कौन करता है, ovary. Then next is fertilization. Fertilization क्या होता है, fusion of male and female gamete. Male और फीमेल गैमेट का आपस में फ्यूज होना उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं fertilization. Then fertilization are two type. Fertilization दो प्रकार के होते हैं, internal fertilization and next is external fertilization. Internal fertilization क्या होता है, नाम से पता चला, इंटरनल, बॉडी के अंदर होना, inside. The fertilization which occur inside the female body. ऐसा फर्टिलाइजेशन जो फीमेल की बॉडी के अंदर हो रहा है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं internal fertilization. Example is birds, reptiles and mammals. Internal fertilization क्या होता है, जब फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी के अंदर होता है उसे कहते हैं internal fertilization. Example birds, reptiles and mammals. Then next is external fertilization. नाम से पता चला, एक्सटर्नल का मतलब होता है आउटसाइड, जब फीमेल बॉडी से के बाहर फर्टिलाइजेशन होता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं external fertilization. Example is frog and fishes. इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर होता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, जब फीमेल बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन होता है उसे कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। अब जब बॉडी के बाहर होता है तो उसे क्या कहते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। The next हम डिस्कस करेंगे the male reproductive system. The human male reproductive system consist of human male reproductive system के पास क्या-क्या प्रेजेंट होता है, टेस्टिस प्रेजेंट होता है, स्क्रोटम प्रेजेंट होता है और क्या होता है, एपिडिडाइमस होता है, वास डिफरेंस प्रेजेंट होता है और क्या होता है, सेमिनल वेसिकल प्रेजेंट होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड प्रेजेंट होता है और क्या होता है, पेनिस होता है। Then testis are oval in shape. Testis का शेप कैसा होता है, ओवल शेप का होता है, which lie outside the abdominal cavity. और टेस्टिस कहाँ प्रेजेंट होता है, एब्डोमिनल कैविटी के बाहर प्रेजेंट होता है। रीजन है इसके पीछे कि टेस्टिस एब्डोमिनल कैविटी के बाहर क्यों प्रेजेंट होता है, क्यों, क्योंकि हमारी बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा होता है और टेस्टिस को स्पर्म के फॉर्मेशन के लिए लो टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए टेस्टिस जो होता है वो पाउच लाइक स्ट्रक्चर में होता है और उस पाउच लाइक स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, स्क्रोटम बोलते हैं, to maintain her temperature for the formation of sperm. The next is testis make a male sex cell. Testis दो फंक्शन परफॉर्म करता है। पहला फंक्शन तो वो मेल सेक्स सेल भी बनाता है, साथ साथ में हार्मोन भी बनाता है। और मेल सेक्स सेल को क्या बोलते हैं? स्पर्म बोलते हैं। और जो हार्मोन बनाता है उसे क्या बोलते हैं? टेस्टोस्टेरोन। नाम से भी रिलेट कर रहा है, जैसे टेस्टिस टेस्टोस्टेरोन का फॉर्मेशन कर रहा है। The next is testis lie, ये तो हमने बता दिया, टेस्टिस जो है पाउच लाइक स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होता है, उसे स्क्रोटम बोलते हैं, इसलिए प्रेजेंट होता है। टेस्टिस को कम टेम्परेचर चाहिए स्पर्म के फॉर्मेशन करने के लिए, और हमारी बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, जब उसे ज़्यादा टेम्परेचर प्रोवाइड किया जाएगा तो स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं होगा, इसीलिए टेस्टिस जो है एब्डोमिनल कैविटी के बाहर होता है within a pouch like structure which is known as scrotum. अब उसे कितना टेम्परेचर चाहिए? उसे चाहिए two to three degree Celsius, दो से तीन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए स्पर्म के फॉर्मेशन करने के लिए। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। Then next is the secretion of seminal vesicle. जो सेमाइनल वेसल्स होते हैं और जो प्रोस्टेट ग्लैंड होता है, ये दोनों क्या करते हैं? ये दोनों स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। क्या करते हैं? स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं ताकि स्पर्म जो है वो ईजिली मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक पहुंच जाए, इसलिए ये दोनों क्या करते हैं? उस स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। Then next is there is only one opening for the urine and sperm to pass out the body. Male के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही ओपनिंग होती है जहां से यूरिन भी पास होता है और स्पर्म भी पास होता है। क्या होता है डिफरेंस? अब जैसे कि अभी हम आगे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे तो यहाँ पे कुछ देख लेते हैं मेल रिप्रोडक्टिव का कुछ स्पेशल पॉइंट। पहली बात तो स्पर्म जो होता है वो मोटाइल होता है। कैसा होता है? मोटाइल होता है, बट ओवम मोटाइल नहीं होता है। Ovum is non motile, always sperm is motile. सिर्फ और सिर्फ स्पर्म ही मोटाइल होता है, या हम बोल सकते हैं सिर्फ और सिर्फ मेल गैमेट ही मोटाइल होता है, फीमेल गैमेट मोटाइल नहीं होती, वो नॉन मोटाइल होती। दूसरा पॉइंट ये, स्पर्म का फॉर्मेशन होल लाइफ मीन्स पूरे लाइफ तक होता है, बट अभी हम आगे देखेंगे ओवम का फॉर्मेशन कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए ही होता है, या हम बोल सकते हैं कुछ साल के लिए होता है और नहीं होता है। तो स्पर्म का फॉर्मेशन क्या हो रहा है? होल लाइफ, पूरी लाइफ के लिए हो रहा है। और स्पर्म कैसा है? मोटाइल है। दो डिफरेंस हमें पता चले। तीसरा डिफरेंस ये है कि मेल के अंदर यूरिन और स्पर्म एक ही ट्यूब से बोले, या बोल सकते हैं इनकी ओपनिंग क्या होती है? सेम होती है। बट अभी हम आगे पढ़ेंगे फीमेल में यूरिन और जो ओवम होता है उसकी ओपनिंग क्या होती है? सेपरेटली होती, अलग-अलग होती है। The next is female reproductive system. It will consist of ovaries. Female reproductive system के पास क्या-क्या प्रेजेंट होता है? ओवरी प्रेजेंट होता है, साथ साथ में ओविडक्ट होता है, ओविडक्ट को फैलोपियन ट्यूब भी बोला जाता है, और क्या होता है? यूट्रस होता है, वजाइना होता है। ये सब किसके पार्ट होते हैं? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के। Ovaries are oval in shape. Ovary का शेप कैसा होता है? ओवल शेप का होता है। और ये जो होता है एब्डोमिनल कैविटी के इनसाइड प्रेजेंट होता है, बट जो टेस्टिस होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है? एब्डोमिनल कैविटी के बाहर प्रेजेंट होता है। और जो ओवरी होती है वो कहाँ प्रेजेंट होती है? एब्डोमिनल कैविटी के अंदर प्रेजेंट होती। Then next is near the kidney, जहाँ हमारा किडनी प्रेजेंट होता है वहीं पे प्रेजेंट होता है। Then next is ovary make a female sex cell. Ovary भी दो फंक्शन परफॉर्म करती है। कौन कौन से फंक्शन परफॉर्म करती? ओवरी जो होती है वो फीमेल सेक्स सेल भी बनाती, जिसे क्या बोलते? ओवम बोलते, या हम उसे कॉमनली एग भी बोल सकते। नेक्स्ट फीमेल हार्मोन का भी फॉर्मेशन करती है ओवरी, उसे क्या बोलते हैं? एस्ट्रोजन हार्मोन और क्या होता है? Progesterone hormone. बट जो टेस्टिस होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक हार्मोन बनाता है, उसे क्या बोलते हैं? Testosterone hormone. और जो ओवरी होती है वो दो हार्मोन बनाती है, कौन कौन से? Estrogen hormone and progesterone hormone. Higher classes में इन दोनों हार्मोन्स के हम फंक्शन के बारे में भी स्टडी करेंगे। Then next is the fertilization. Fertilization क्या होता है? Fusion of male and female gamete is known as fertilization. उसे क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन। अब फर्टिलाइजेशन होता कहाँ पे है? कई बार एमसीक्यूज में पूछा था, बच्चे जो होते हैं यूट्रस पे टिक कर देते हैं, बट फर्टिलाइजेशन यूट्रस में नहीं होता है। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है? फैलोपियन ट्यूब में। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है? Fallopian tube. इसे ओविडक्ट भी बोला जाता है, तो ओविडक्ट आए तो वो भी सही है, फैलोपियन ट्यूब लिखा तो वो भी सही है। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है? फैलोपियन ट्यूब में होता है। Then development of the baby, और बेबी का डेवलपमेंट किसके अंदर होता है? यूट्रस के अंदर। किसके अंदर होता है? यूट्रस। यूट्रस को वोम भी कहा जाता है। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है? फैलोपियन ट्यूब में। ऐसे याद रखने, एफ से फर्टिलाइजेशन, एफ से फैलोपियन ट्यूब, फैलोपियन ट्यूब का दूसरा नाम है ओविडक्ट। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे हो रहा है? फैलोपियन ट्यूब में। बेबी का डेवलपमेंट कहाँ पे होता है? यूट्रस में होता है, जिसे कॉमनली वोम भी कहा जाता है। Then next is vagina is known as the birth canal. अब वजाइना को बर्थ कैनाल क्यों कहा जाता है? वजाइना को बर्थ कैनाल इसलिए कहा जाता है जब बेबी की डिलीवरी होती है तो इसी वजाइना से ही होती है, इसी वजह से वजाइना को क्या बोला जाता है? बर्थ कैनाल बोला जाता है। Then next is the opening for passing out urine and vaginal passage. अभी हमने देखा था मेल में यूरिन और स्पर्म की ओपनिंग जो थी वो सेपरेट नहीं थी, ओपनिंग क्या थी? सेम थी, एक ही जगह पे दोनों की ओपनिंग होती है। बट फीमेल में ये जो यूरिन होता है और जो वजाइनल पासेस होता है इसकी ओपनिंग क्या होती है? सेपरेट होती है। और ओवम कैसा होता है? नॉन मोटाइल, मोटाइल नहीं होता है। मोटाइल का मतलब होता है मूवमेंट। ओवम मूवमेंट नहीं शो करता, सिर्फ और सिर्फ स्पर्म ही मूव करके आता है किसके पास? फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के पास। ठीक है, जैसे ये ओवम है और ये क्या है? स्पर्म है। स्पर्म आता है और ये क्या होता है? इस ओवम से अटैच होता है। स्पर्म आ रहा है अभी, फिर उसके बाद ये क्या होगा? ओवम से अटैच होगा। ठीक है, जैसे ही स्पर्म ओवम से अटैच हो जाता है तुरंत किसका फॉर्मेशन होता है? जाइगोट का। किसका होता है? जाइगोट। फिर उसके बाद ये जाइगोट बिल्कुल जैसे हम फुल स्टॉप नहीं रखते, बस इतना ही बड़ा होता है। फिर जैसे क्या हुआ, मेल और फीमेल का आपस में फ्यूजन हुआ, ओवम और स्पर्म का फ्यूजन हुआ, किसका फॉर्मेशन हुआ? जाइगोट का। फिर उसके बाद ये जाइगोट जो है ये किस में चेंज होता है? एम्ब्रियो में। किस में चेंज होता है? एम्ब्रियो में। ठीक है, एम्ब्रियो में चेंज होता है। और ये एम्ब्रियो किसमें चेंज होता है? फीटस में। किसमें होता है चेंज? फीटस में। फिर उसके बाद ये फर्टिलाइजेशन हुआ किसके अंदर, ये प्रोसेस किसमें हुआ? फैलोपियन ट्यूब में हुआ। किसमें हुआ? फैलोपियन ट्यूब में। बट बेबी का डेवलपमेंट किसके अंदर होता है? यूट्रस के अंदर होता है। फर्टिलाइजेशन कहाँ हुआ? फैलोपियन ट्यूब में जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ और बेबी का डेवलपमेंट किसमें हुआ? यूट्रस में। तो जब स्पर्म और ओवम आपस में फ्यूज करते तो किसका फॉर्मेशन करते हैं? जाइगोट। फिर जाइगोट किसमें डेवलप होता है? एम्ब्रियो। एम्ब्रियो किसमें डेवलप होता है? फीटस में। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे how do organism reproduce में Birth Control Method के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें देखेंगे जो तो तीन प्रकार के Birth Control Method होते हैं, इसमें कौन-कौन से मेथड आते हैं और किस तरीके से बर्थ को कंट्रोल किया जाता है। क्योंकि जब पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज करने लगी थी तब गवर्नमेंट ने क्या किया था, बहुत सारे कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस लाए थे, जिससे क्या किया जाता है, पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाता है। जो लेडी प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती वो इस कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का यूज़ कर सकती हैं और to separate a space child means बच्चों से दूरी बना सकती हैं। तो इस पूरे लेक्चर में हम तीन प्रकार के कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे और इनके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले देखते हैं कॉन्ट्रासेप्शन का मतलब क्या होता है। The prevention of pregnancy in women is called contraception. Contraception का मतलब होता है कि फर्टिलाइजेशन से प्रिवेंट करना या प्रेगनेंसी से बचना, उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं contraception. Then next is there are mainly three type of method. तीन प्रकार के मेथड होते हैं। सबसे पहला होता है बैरियर मेथड। नाम से पता चला कुछ बैरियर मीन्स बैरियर का मतलब क्या होता है, बाधा लगाना या स्टॉप कर देना ताकि कोई भी चीज़ इधर से उधर ना जा पाए, तो बैरियर मेथड होता है। दूसरा होता है केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में क्या किया जाता है, कुछ केमिकल या स्पेशल ड्रग का यूज़ किया जाता है to separate a child, child से बचने के लिए। उसके बाद तीसरा है सर्जिकल मेथड। सर्जिकल मेथड में या ऑपरेशन करके क्या किया जाता है, to space separate the space child, बच्चों से दूरी बनाना। तो तीन मेथड के बारे में हम स्टडी करेंगे। कौन कौन सा है, बैरियर मेथड, दूसरा है केमिकल मेथड, तीसरा है सर्जिकल मेथड। नेक्स्ट सबसे पहले हम बात करते हैं बैरियर मेथड की। To prevent the pregnancy by the help of physical device such as condom and diaphragm. इसमें क्या किया जाता है, फिजिकल डिवाइस का यूज करके प्रेगनेंसी से प्रिवेंट हुआ जाता है। कौन कौन से डिवाइस का, कॉन्डम और डायफ्राम का यूज किया जाता है। किसका किसका, कॉन्डम और डायफ्राम का। कॉन्डम का यूज मेल करते, कॉन्डम का यूज कौन करता है, मेल करते हैं टू कवर देयर पेनिस। अपने पेनिस को कवर करने के लिए कॉन्डम का यूज कौन करता है, मेल करते हैं। और डायफ्राम का यूज कौन करती, फीमेल करती, क्या करने के लिए, अपना वजाइना या तो सर्विक्स कवर करने के लिए। कॉन्डम का यूज कौन करता है, मेल करते हैं, क्या कवर करने के लिए, अपना पेनिस कवर करने के लिए। और डायफ्राम का यूज कौन करती, फीमेल करती, अपना वजाइना या सर्विक्स कवर करने के लिए। It will prevent the meeting of ovum by acting as a barrier between them. ये क्या करता है, ये ओवम और स्पर्म को आपस में मेट नहीं होने देता, क्योंकि जब तक दोनों आपस में मिलेंगे नहीं तब तक फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, जब तक फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तब तक वो लेडी प्रेग्नेंट नहीं होगी। Then next is condom is only a contraceptive method which can prevent the sexually transmitted disease such as gonorrhoea, syphilis and AIDS. Condom ही एक ऐसा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है जो कि एसटीडी से प्रिवेंट करता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से प्रिवेंट करता है। बाकी कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड नहीं है जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से प्रिवेंट करता है एक्सेप्ट कॉन्डम। इसीलिए कॉन्डम का यूज़ ज़्यादा किया जाता है, इसी वजह से कॉन्डम की डिमांड सबसे ज़्यादा है। और दूसरा बेनिफिट ये कि ये दोनों के लिए अवेलेबल है, मेल और फीमेल दोनों के लिए अवेलेबल होता है, इसी वजह से कॉन्डम का यूज़ ज़्यादा किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से प्रिवेंट करता है। कौन कौन सी होती है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज? जैसे गोनोरिया हो गया, सिफिलिस और AIDS.
The next method is chemical method. The female use two type of pills. Female दो प्रकार के पिल का यूज करती। कौन कौन सा होता है? एक होता है ओरल पिल, दूसरा होता है वजाइनल पिल। पहला कौन सा होता है? ओरल पिल, दूसरा क्या होता है? Vaginal pill. Both are made up of specific drug, और ये दोनों जो होते हैं एक स्पेशल ड्रग से मिलकर बने हुए होते हैं। द ओरल पिल, ओरल के ओरल पिल के पास कौन सा हार्मोन प्रेजेंट होता है? ऐसा हार्मोन प्रेजेंट होता है जो प्रिवेंट करता है ovaries from releasing ovum into the oviduct. ये क्या करता है? ये ओवम ही नहीं रिलीज होने देता, मींस ये एग नहीं रिलीज होने देता, और जब तक एग रिलीज नहीं होगा तब तक वो लेडी प्रेग्नेंट नहीं होगी। तो ये क्या करता है, ये जो ओरल पिल है ये क्या करता है, ये एक स्पेशल हार्मोन से मिलकर बना हुआ होता है जो ओवम के रिलीज को क्या करता है, स्टॉप कर देता है। Then next is vaginal pill. Vaginal pill के पास भी केमिकल प्रेजेंट होता है जो क्या करता है, spermicide which kill the sperm. ये क्या करता है, ये तो स्पर्म को ही किल कर देता है, और जब स्पर्म किल हो जाएंगे तो ये ओवम अटैच नहीं हो पाएगा, और जब तक ओवम अटैच नहीं होगा तब तक फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। Then next is intrauterine contraceptive device which is known as IUD. IUD में क्या आता है, कॉपर टी आता है। कॉपर टी को जो है यूट्रस के अंदर प्लेस किया जाता है to prevent the implantation. Implantation क्या होता है, जब एम्ब्रियो जो होता है यूट्रस की वॉल से जाके अटैच होता है उसे कहते हैं इम्प्लांटेशन। और जैसे ही एम्ब्रियो यूट्रस की वॉल से अटैच होता है वो लेडी क्या होती है, प्रेग्नेंट हो जाती है। तो जब ये एम्ब्रियो ही यूट्रस की वॉल से अटैच नहीं होगा तब तक वो लेडी प्रेग्नेंट नहीं होगी। अवॉइड द अनवांटेड प्रेगनेंसी. और जो भी लेडी प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती वो क्या करती है, कॉपर टी का यूज करती है। बट कॉपर टी जो है ये एसटीडी से प्रिवेंट नहीं करता, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से प्रिवेंट नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ कॉपर ही एक ऐसा कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है जो किससे प्रिवेंट करता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। बाकी कोई भी डिवाइस सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से प्रिवेंट नहीं करती है। The last birth control method है सर्जिकल मेथड। सर्जिकल मेथड जो होता है ये ऐसा डिवाइस है जो मेल और फीमेल दोनों के लिए अवेलेबल होता है। अब मेल और फीमेल के लिए जो अवेलेबल होता है, जैसे कि फीमेल के लिए कौन सी टेक्निक होती है? ट्यूबिकोटॉमी। और मेल के लिए कौन सी टेक्निक होती है? वेसिकोटॉमी। ट्यूबिकोटॉमी में क्या किया जाता है? फैलोपियन ट्यूब के पार्ट को रिमूव किया जाता है। सॉरी, ये थोड़ा अपो उल्टा हो गया, ये इसका होगा और ये फंक्शन इसका होगा। ट्यूबिकोटॉमी में क्या किया जाता है? फैलोपियन ट्यूब को रिमूव किया जाता है और उसको टाइटली बाइंड कर दिया जाता है। ये टेक्निक ट्यूबिकोटॉमी यूज किसमें की जाती है? फीमेल में। और वेसिकोटॉमी ये टेक्निक में क्या किया जाता है? इसमें वास डिफरेंस को रिमूव किया जाता है और इसको टाइटली क्या कर दिया जाता है? बाइंड कर दिया जाता है to prevent the unwanted pregnancy से प्रिवेंट करने के लिए। तो ट्यूबिकोटॉमी किसमें यूज किया जाता है? फीमेल में। वेसिकोटॉमी का यूज किसमें किया जाता है? मेल में।